दिवाली पर यह पांच उपाय करने से होगी धन की तंगी दूर दिवाली के पांच दिन संकट के दूर करने के लिए सबसे शुब माने गए सास्तरों के अमसार व्यक्ति को इस जीवन में अर्थ, उपकार, दया के रूप में किसी भी तरह का उधार लेना ही पड़ता है इस उधार को उतारने के बाद ही मनुष लक्ष्मी को प्राप्त कर सकता है ये हैं वो पांच उपाई जिससे धन की तंगी को दूर किया जा सकता है बस इन पांच उपाईयों को करने से आपके घर से धन की तंगी दूर हो जाएगी और आपके उपर महालक्ष्मी जी की क्रपा होगी No.1, दिवाली से पहले धन तेरस के तियोहार राता है इस दिन तेरा धीपक जलाएं और हर धीपक में एक कोड़ी डाल दे धीपक पूर्ण हो जाए तब ये तेरा कोड़ी लेकर साफ करें और तीजोरी में रख दे नमबा सेकंड नर्क चतुदशी जिसे रूप चतुदशी भी कहतें उस दिन पवित्रता से पांच प्रकार के फूल की माला में दुरुवा व बिल्व पत्र लगा कर देवी को अर्पित करें अर्पित करते समय मोन रखें यह प्रयोग बहुती प्रभावकारी है ऐसा करने से यश में व्रद्धी होती है नमबर थर्ड दिवाली की रात्री में ग्यारा बजे के बाद एकाग्रता से बैटकर आखे बंद करके ध्यान करें ध्यान करते समय ऐसा सोचें जैसे की सामने महलक्ष्मी कमला शन पर विराजमान हो और आप उनके उपर कमल के फूल चड़ा रहे हैं ध्यान करते समय मनी मन में कुल 108 मानसिक कमल पुष्प अर्पित करें ऐसा करने से लक्ष्मी की क्रपा होती है साथ ही विश्णु शर्ष नाम या गोपा शर्ष नाम का पाठ करें तो अधियोत्तव में नमबर फोर अनकुट के दिन बोजन बनाकर अपने कुल के देवता के मंदिन में अपने पीत्रों को गाय को रिश्यों के निमित भ्रह्मन को अपने कुल के पक्षी और किसी बिखारी को बोजन करवाएं साथ ही व्रक्ष को जल चणाएं सूरी को जल चणाएं अगनी में घियर पित करें शूटियों को आटा तथा मशली को आटे की गोली देने से घर में धन की कमी दूर होती और बरकत होती है भाय दूट के दिन सुबह शुद्ध पवित्र होकर पवित्र रेश्मी धागा गुरु वह इस्ट देव को याद करके धूख दीप के बाद उनके दाइने हाथ में ये डोरा बांदे डोरा बांदे समय इश्वर का स्मरन करें ये प्रयोग वर्ष प्रयान सुरक्षा देता है इन पांच उपायों को करने से आपके घर से सारी दुख दूर होंगे और मा लक्ष्मी जी आप पर महरबान होगी आप सभी को हमारी तरफ से विश्यो हैपि धिवाली और अगर वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आई तो लाइक करें फ्रेंस और रिलेटिवस को शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई